The Batman movie मेरे हिसाब से अभी तक की बेस्ट बैटमैन मूवी है। यहाँ बैटमैन का कैरेक्टर डेवलपमेंट, मूवी का डार्क कॉमिक बुक नेचर और गॉथम की करप्टनेस बहुत अच्छे से दिखाई गई है। ये मूवी एक मास्टरपीस है और इसी मास्टरपीस से निकल कर आया है the penguin series. 2022 में दिखने वाली the Batman movie के इवेंट के एक हफ्ते बाद की कहानी है the penguin की, जहां हम देख रहे हैं ऑसवाल्ड ऑस कॉब यानी penguin को गॉथम सिटी में नया क्राइम लॉर्ड बनते हुए। The Batman movie में ऑसवाल्ड एक क्राइम बॉस कार्माइन फैल्कॉन का एम्पायर संभालने वाला मिडिल लेवल बंदा था, पर ऑसवाल्ड मौके पर चौका मारने वाला आदमी है। जिस पल कार्माइन पर उंगली उठी उसी पल हम देख सकते हैं penguin इस मौके का फायदा उठाना शुरू कर देता है। पर क्या ये स्टोरी वर्थ it है? उससे भी जरूरी बात यह है कि penguin कितना इंपॉर्टेंट है गॉथम के लिए। मैं आपको इस वीडियो में यही बताने वाला हूं। तो दोस्तों मैं हूं Aman सिन्हा और आज हम बात करने वाले हैं ऑसवाल्ड ऑस कॉब के बारे में, जिसे जाना जाता है penguin के नाम से। penguin कौन है, उसकी गॉथम में इंपॉर्टेंस क्या है और उसकी राइज टू पावर स्टोरी क्या है, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो कॉलिन फेरेल ने the Batman movie में जबरदस्त कैरेक्टर का रोल प्ले किया। हालांकि उनका ट्रांसफॉर्मेशन बहुत जबरदस्त और कहीं ना कहीं पेनफुल भी लगता है। अभी कॉलिन इस रोल को कंटिन्यू कर रहे हैं अपनी खुद की सीरीज में, जहां क्राइम बॉस कार्माइन फैल्कॉन के जाने के बाद penguin का सफर शुरू हो रहा है नए किंग पिन बनने का। अब मैं आपको एक और Penguin rise to power story बताना चाहूंगा, जिससे आपको पता चलेगा कि penguin की क्या इंपॉर्टेंस है गॉथम और बैटमैन के लिए। ये कैरेक्टर कॉमिक्स में सबसे पहले दिखा था डिटेक्टिव कॉमिक्स इशू 58 में। इसे बैटमैन के क्रिएटर्स बॉब केन और बिल फिंगर ने ही बनाया है। ये कैरेक्टर दिखने में उतना थ्रेटनिंग ना हो, खासकर इसका जेंटलमैन लुक और चलने का तरीका, जो कि आपको बेवकूफ बनाने के लिए है। बैटमैन भी इसे मुश्किल ही संभाल पाता है क्योंकि ये छोटा सा विलन हार नहीं मानता। प्लस जहां बैटमैन के ज्यादातर विलन्स का अपने दिमाग पर कंट्रोल नहीं है, वहीं penguin का खुद पर और अपने दिमाग पर पूरा कंट्रोल है। इवन बैटमैन penguin ट्रायम्फेंट में बैटमैन खुद कहता है कि penguin का दिमाग उससे तेज चलता है। पर मैं आपको जो कहानी बताने जा रहा हूं वो है उस penguin की कहानी जिससे उसका क्रिमिनल एम्पायर छीन लिया है अम्ब्रेला मैन ने और उसे खाली हाथ सड़क पर छोड़ दिया है। penguin आया है रिवर साइड, उसके पास एक लड़का आता है और उससे पूछता है कि क्या वो पैसे लाया है। penguin कहता है कि हाँ, और वो उसे पैसे दे देता है। वो लड़का penguin को एक बेकार सी पिस्टल देता है, पर कोई बुलेट्स नहीं। penguin के पास कोई पैसे नहीं है अब। वो लड़का penguin को एक बुलेट पकड़ा देता है, ये कहते हुए कि उसके जैसे लोग गॉथम में दो मिनट नहीं टिकने वाले। वो नहीं जानता penguin को। penguin एक बुलेट के साथ निकल जाता है गॉथम, जहां वो नोटिस कर रहा है खुलेआम हो रहे क्राइम को। penguin आया है अपने हेड ऑफ सिक्योरिटी मैक्स से मिलने, जिसने अम्ब्रेला मैन को penguin की इन्फो बेची थी पच्चीस हजार डॉलर्स में। penguin उससे पूछता है क्यों?
मैक्स बताता है कि उसने उसके नीचे काम करने वालों की कदर करना छोड़ दिया था। Penguin कहता है कि वो सबको जानता है कि कौन कैसा है। अब उसे उन पच्चीस हजार डॉलर्स में से जो बचे हैं वो चाहिए ताकि वो अपनी Powers वापस गेन कर सके। पर मैक्स होशियारी दिखाता है और Penguin की अकेली बुलेट खर्च हो जाती है और उसके हाथ लगते हैं टेन डॉलर्स। तब Penguin वहां से बाहर निकलकर किसी को पांच डॉलर्स देता है और उसे समझाता है कि मेरा एक साम्राज्य था, मैं गॉथम में बुराई को चलाता था, वैसे नहीं जैसे अम्ब्रेला मैन चला रहा है। उसने शहर को भर दिया है हर छोटे क्रिमिनल से जिनके काम में वो कट ले रहा है। मैं सब कुछ सफाई से चलाता था, मेरे कुछ उसूल थे जिनमें जो आगे बढ़ना चाहते थे वो आगे बढ़ते थे और अभी भी सब वैसा ही होने वाला है। दूसरी तरफ बैटमैन के रेडियो पर पूरे गॉथम से भर भर कर डिस्ट्रेस कॉल्स आ रहे थे। बैटमैन को समझ नहीं आ रहा था कि किस डिस्ट्रेस की तरफ पहले जाया जाए। तब एक माहौल को संभालने के बाद उसको समझ आता है कि क्या हो रहा है। दूसरी तरफ Penguin जाता है अपनी पुरानी साथी बस्टर से एक रेस्टोरेंट में मिलने, जहां बस्टर उसे बताती है कि उसने क्राइम बॉस बनकर अपनी चमक धमक में अपने छोटे अजीब साथियों को साइड कर दिया था। Penguin उससे माफी मांगता है और उसे अपनी सिचुएशन समझाता है कि कैसे अम्ब्रेला मैन उसके साथ रहते हुए उसके खिलाफ प्लॉटिंग कर रहा था और जब उसे मौका दिखा उसने उससे सब कुछ ले लिया और अब उसे सब कुछ वापस लेने के लिए अपना क्रू चाहिए। और बेशक वो अपने साथियों को भूल गया हो पर उसने हमेशा उनकी रिस्पेक्ट की है। तब Penguin बस्टर का बिल पे करता है और बस्टर उसके क्रू में शामिल हो जाती है। तब Penguin बस्टर के साथ जाता है अपने सबसे बड़े हेंचमैन फ्रैंकलिन से मिलने। Penguin फ्रैंकलिन से कहता है कि मेरा समय ठीक नहीं चल रहा है, जब अम्ब्रेला मैन ने मुझे अपने रास्ते से हटाया तो तुमने भी अपना मुंह मोड़ लिया। हालांकि जो हुआ सो हुआ, मुझे मेरा साम्राज्य वापस लेना है जिसके लिए मुझे लोग चाहिए। फ्रैंकलिन Penguin से कहता है कि उसका दिमाग तो ठीक है, तुम्हारा सारा काम हम करते थे और मजे लेते थे तुम। जिससे Penguin कहता है कि तुम्हें तुम्हारे काम का कट मिलता था कि नहीं। फ्रैंकलिन के साथ ही Penguin और बस्टर पर हंस रहे होते हैं। फ्रैंकलिन अपने आदमियों से कहता है कि इन्हें यहाँ से बाहर करो, जिसपे Penguin बस्टर को इशारा देता है कि इन्हें बताओ कि तुम्हें बस्टर क्यों बुलाते हैं। तब बस्टर अपने बड़े हाथ सामने लाती है और सबकी पिटाई करना शुरू करती है। दूसरी तरफ कमिश्नर रेने मोंटोया हैरान है कि आज शहर में इतना बुरा हाल कैसे है। तभी वहां बैटमैन आता है जो कि उसे बताता है कि अम्ब्रेला मैन की वजह से ये सब हो रहा है, गॉथम वैसा नहीं था जैसा हुआ करता था। बस्टर फ्रैंकलिन और उसके लोगों की पिटाई कर चुकी थी। Penguin बस्टर से कहता है कि मुझे लगा फ्रैंकलिन के आदमियों को साथ लेकर मैं अम्ब्रेला मैन के लोगों से भिड़ने निकलूंगा, पर मुझे आइडिया नहीं था कि लोग मुझसे इतनी नफरत करते हैं, या शायद मैं ये भूल गया था। तब Penguin बस्टर को अपने बचपन के बारे में बताता है कि वो एक अच्छे घर से था, वो अच्छे स्कूल में जाता था, उसकी शक्ल उसकी बॉडी बाकियों से अलग थी तो लोग उसे बुली करते थे, टीचर्स उसकी सुनते नहीं थे। वो कहते थे कि बाकी बच्चे बस तुम्हें छेड़ रहे हैं, इसमें क्या बुराई है। इसमें ये बुराई है कि Penguin तंग होते होते थक गया था और अब बस वो चाहता था कि पूरी दुनिया उसके साथ तंग हो। जिसपे बस्टर उससे पूछती है कि क्या वो इसलिए क्रिमिनल बना ताकि बाकी लोगों को तंग कर सके, जिसपे penguin कहता है कि नहीं, मेरा क्राइम में घुसना ट्रॉमा की वजह से नहीं है, बल्कि ट्रुथ यानी सच्चाई की वजह से था। मेरे सेवन्थ बर्थडे पर मेरी माँ ने पार्टी रखी, मैं बहुत बुरा फील कर रहा था क्योंकि मुझे पता था कि कोई नहीं आएगा, पर मेरे सारे क्लासमेट्स आए, वो खुश थे, वो गा रहे थे, कुछ ने मुझसे माफ़ी भी मांगी और प्रॉमिस किया कि वो अच्छे दोस्त बनेंगे मेरे। वो एक अच्छा सरप्राइज था। पर तभी मेरे क्लासमेट स्टीफन वेंडरेश ने मुझे बताया कि वो सब एक बेवकूफ़ छोटे जानवर के लिए इसलिए खुश हैं क्योंकि उसकी माँ ने उन सबको सौ सौ डॉलर्स दिए पार्टी में आने के लिए, और ये सच्चाई बहुत पावरफुल थी मेरे लिए। इसने मुझे बताया कि मेरे आसपास अच्छे लोग हो या बुरे, मुझे बस इज्जत चाहिए और उन्हें कदर हो मेरी, या ये दोनों नहीं तो वो मुझसे डरे, इसीलिए मैं क्रिमिनल बना। जोकर को मेरी कदर है, रिडलर मुझसे डरता है और बैटमैन मेरी रिस्पेक्ट करता है, पर अम्ब्रेला मैन वो सब ले गया। तभी एक लड़का वहां आता है, penguin उसकी तरफ गन पॉइंट कर देता है। वो लड़का हकलाते हुए अटकते हुए बोलता है कि उसका नाम एलियट है, वो अपने कजिन के पास आया था जॉब ढूंढने। penguin उसको चेक करता है कि उसके अंदर गुस्सा है कि नहीं, जिसके बाद वो उसे अपने साथ रख लेता है। तब वो तीनों जाते हैं मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले के पास। penguin एलियट को गन देता है तीन बुलेट्स के साथ और कहता है कि जब वो इशारा दे तो गन पॉइंट कर देना सामने। penguin का अकाउंटेंट उसके पैसे देने से मना कर देता है, ये बोलते हुए कि अब ये पैसे अम्ब्रेला मैन के हुए। penguin एलियट की तरफ इशारा करता है जो कि तीनों गोलियों को हवा में फायर कर देता है। अकाउंटेंट और उसके लोग ये पागलपन देखकर डर जाते हैं और penguin को उसके पैसे दे देते हैं। अकाउंटेंट अम्ब्रेला मैन को बताता है कि वहां क्या हुआ। अम्ब्रेला मैन अकाउंटेंट को मार देता है। फिर वो अपने आदमियों से कहता है कि penguin अब फ्रीडा के पास जाएगा हमसे लड़ने के लिए हथियार खरीदने, उससे पहले वहां जाओ और फ्रीडा को खत्म कर दो। पर penguin फ्रीडा के पास ही होता है जो कि उसे मना कर देती है कि वो गन नहीं बेचेगी। उसको अपने क्रू की भी चिंता है, वो लोग बेमतलब में पंगा नहीं चाहते। penguin वहां से चला जाता है, पर अम्ब्रेला मैन के लोग कुछ देर बाद आते हैं और बिना कुछ बोले फ्रीडा के क्रू के कई लोगों को मारकर चले जाते हैं, ये सोचते हुए कि उन्होंने सबको खत्म कर दिया है। फ्रीडा बच जाती है और रोते रोते penguin से बात करती है कि उसको उससे मिलना है। penguin फ्रीडा से मिलकर उसे शांत करता है। दूसरी तरफ बैटमैन मोंटोया से मिलता है, जिससे उसे पता चलता है कि फ्रीडा के क्रू पर किसी ने अटैक किया है। बैटमैन बताता है कि इसका penguin से कुछ लेना देना है, उसके अकाउंटेंट की बॉडी भी मिली है नदी में, penguin के पुराने आदमियों को भी किसी ने पीटा है, ये कोई गैंग वॉर नहीं है। penguin वापस आ रहा है बदला लेने, जिसके बाद बैटमैन penguin की तरफ बढ़ता है। penguin अम्ब्रेला मैन को कॉल पर धमकाता है कि उसके पास जो भी है अभी उसे वो एंजॉय कर ले, क्योंकि वो आ रहा है उसे खत्म करने। अम्ब्रेला मैन रेडी करता है अपने आदमियों को, तभी बैटमैन मिलने आता है penguin से। penguin बैटमैन से कहता है कि तुम्हें लगता होगा कि तुम गॉथम में कंट्रोल और केओस के बीच में बैलेंस बनाते हो, पर ऐसा है नहीं। मैं इस शहर में क्राइम चलाता था, मैं अपना बिजनेस बनाए रखने के लिए जोकर, रिडलर, स्केयरक्रो को टूल्स प्रोवाइड करता था, इतने टूल्स कि वो जीते नहीं अंत में। मेरा बैंक भरता रहे और क्राइम एक्सेप्टेबल रेट पर रहे। तुम्हें पता नहीं होगा शायद, पर स्टैटिस्टिकली गॉथम में क्राइम रेट मेट्रोपोलिस से कम था। ये सब हुआ मेरी वजह से।
मैं तुम्हारे साथ ये नाटक खेल रहा था, पर अम्ब्रेला मैन को ये नाटक समझ नहीं आएगा, उसे बैलेंस से भी मतलब नहीं है, और अब गॉथम उस केओस में है जिसे कोई नहीं संभाल पा रहा, तो जाओ अभी और मुझे अम्ब्रेला मैन से निपटने दो। बैटमैन कहता है कि तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें जाने दूंगा? Penguin उससे पूछता है कि जब तक वो यहाँ पर है तब तक गॉथम में कितनी बर्बादी हो रही है, अभी जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारा गॉथम वापस दे दूंगा। बैटमैन वहां से चला जाता है ये कहते हुए कि आज की रात तुम्हारी है, पर कल मैं आ रहा हूं तुम्हारे लिए। तब गैंग वॉर शुरू होता है Penguin के क्रू और अम्ब्रेला मैन के आदमियों के बीच। सारी लड़ाई के बीच से Penguin जाता है अम्ब्रेला मैन के सामने। अम्ब्रेला मैन Penguin को मारना शुरू करता है और मारते मारते उसका मुंह ऑलमोस्ट तोड़ ही देता है। Penguin जमीन पर था, अम्ब्रेला मैन उठता है, अपना पसीना पोंछता है, पर तभी खून से लथपथ Penguin खड़ा होता है और कहता है कि तुम्हें लगता है कि तुम मुझे मार सकते हो, तुम्हें आइडिया भी नहीं होगा कि जिंदा रहने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है, पर तुम कर भी क्या सकते हो, तुम हो तो सिर्फ एक आदमी ही, जबकि मैं हूं बस एक बेवकूफ छोटा जानवर। और तब Penguin कूदता है अम्ब्रेला मैन पर और अपने मुंह से उसे नोच डालता है। अम्ब्रेला मैन को यकीन नहीं होता कि उसके साथ क्या हुआ। तब Penguin खड़ा होता है और धीरे से अपने बचपन के बुली को thanks बोलता है। और ये थी कहानी Penguin की। अब अगर कोई भी आपसे पूछे कि ये Penguin कौन है तो उसे बता देना कि वो बैटमैन के सबसे जबरदस्त विलन्स में से एक है, जिसकी वजह से बैटमैन को जितनी तबाही झेलनी पड़ सकती थी उससे कम झेलनी पड़ती है। तो दोस्तों ये थी वीडियो Penguin के बारे में। Penguin का पहला एपिसोड आ चुका है और वो बहुत जबरदस्त है। यहाँ टोटल आठ एपिसोड है जो कि हर हफ्ते अब एक एक करके आएंगे मंडे को। पर फिर भी अगर कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपके कोई नया फैक्ट है इस वीडियो से रिलेटेड तो प्लीज हमें कमेंट में जरूर बताएं या हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप DC के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी Injustice Gods Among Us series recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.